नमस्कार नियुजिन देतक में आप सभी का स्पागत है और मैं हूँ सरफ्राज आलम और जैसा कि आप सभी को पता है दोरबीज विधान सभा चुनाव के सरगर्मी अत्तेज हो चुकी हैं और लगतार सभी परतियासी अपने अपने दलों से घूम रहे हैं और ये दावा कर र लोग के बीच जा रहा हैं सबसे पहला सवाल ये करेंगे कि क्या इस बार कॉंग्रेस आपको टिकर देगी रगनापुर्चा देखिए कॉंग्रेस इस बार अपने पूरे जोर सोर से तैयारी कर रहे हैं और कॉंग्रेस पूरे तैयारी के साथ लड़ेगी कटबंदन अभी we सब्सक्राइबél कॉंग्रेस का गण से नहीं जाना जाता है मौलाना मजुण reflected के नाब के नाम से मौलाना मजुणक बीहार कॉंग्रेस के स्थापका द्रफ्स्ट है रहंदर प्रसाथ की धर्ती है मौलाना मौजुलक वह राई कि धर्ती दर्ती कि पहर सोची अगर कॉंग्रेस नहीं लड़ रही है वैसा ही है कि जैसा अमीठी से और से कॉंग्रेस ना रड़े हैं यह ठीक उसी तरह के सीट है जैसे फूलपूर है कांगरेस के लिए जहां से जोहलाल नहरू लड़ा करते थे वैसे ही रखनाद पुर शेतर है जहां से मौलाना मज़ूलक लड़ा करते थे लगतार शेत्र मज़ा रहा है लोगों के जा रहा है किस तरह का सयोग मिलने हुआ रहा है प्रके जब हमारे निकल के जाएगा वही यवः की समस्याओ को समझ सकता आगले this — 40 Сाल तक हमेही है पूर बिहारा मेanan ते कीमरे सतीर विहारा प्र出्यूस Iwapøre और उनके लिए चुनाव बहुत निर्णाव होने जा रहा है क्योंकि अगले 30-40 साल का निर्णाव यह है अगर इसी चुनाव से सब कुछ निर्वर है कि हम अगले 30-40 के लिए अपने आपको कैसे तयार करते हैं हमारी सिक्षन संस्थाय कैसी होंगी हम किस तरह का बिजनेस करेंगे हम हमारे लिए टेकनिकल एजुकेशन कैसे मिलेगा स्वास की सुवधाय हमारी कैसी होंगी यह सब कुछ इसी चुनाव पिनिर्वर है कुछ लोग का यह भी कहना है कि सीवान को आप सही तरीके सा भी नहीं जानते हैं सुरू से दिल्ली रहा हैं ऐसे मैं आप कैसे समझ पाएंगे देखिए लगातार सी अभी यह तो हमारी यहां के नहीं मान सिक्ता चली है तो आप बताईए आपका कोई भाई बाहर पढ़ने जाता है कोई आपका भाई कमाने जाता है तो आप उसे परवासी कह देंगे कि तीन शाल का जो आपको आपको इंट साल की ठीकाना नहीं मिलेगा पी कि लिए या लवद lawn या फिर दिली जाएए तो आप देखिए आपके आपके जा गुह कुछस सुबधा नहीं आजू हम यहीं रह कर रह के पढ़ाई कर ले और आपनी स requires क्षा से क्योंकि हम जब पढ़ने जाते हो बोह सारे चीजों को सीखते हैं आप भी कहीं बाहर जाएंगे तो आप वहां से की चीजे सीखेंगे वहां से पहले की यहां पर आएंगे आज जो हमारे देश में और पूरे दुनिया में एक नई तरह की चीज चलिए कि लर्निंग फ्रम अक्सपरटाइज अफ इच अदर हम क्या अच्छा जानते हैं इसे दूसरे को सीखाएं हम दूसरे के आच्छा जानते हैं उनसे हम सीखें तभी हम अपने आपको आगे बढ़ा सकते हैं अपने परदेश को आगे बढ़ा सकते हैं अपने देश को आगे देखिए सरकारी सिक्षा तो यहां पूरी तरह से धुस्त हो चुकी है एक आकड़े के हिसाब से यहां दो करोड प्राइमरी टीचर की दो करोड प्राइमरी एजुकेशन में है और सबसे वर्स्ट सबसे बुरा हालात में बिहार में इस्टूडेंट टीचर एस यू है देश म साथ ही उन्हें कुछित लिए स्कूल के दोरान ही उन्हें ठेकनिकाल एजुकेशन का की ट्रेंिंग देτεर हो सकता है और dollard सी और सुष्वधाण को पा सकता है कि जो primary school में लड़के पढ़ते हैं सरकारी school में और private school में भी पढ़ते हैं लेकिन सरकारी school के जो सिक्षक हैं उनको पैसा मिलता है मतलब लगबक 10 गुना ज्यादा है private school के teachers से बावजूदिस के उस तरह के सिक्षा नहीं दे पाते हैं सरकार पिछले 15 सालों में तो सरकार नहीं कर दिया है कि बंधुआ मजदूरी के टाइप से इन्हों ने सिक्षा मित्र काजब से सुरू किया रिगुलरा इसन जब तक नहीं होगा टीचिंग पोस्ट का तब तक कुछ नहीं होगा नहीं पोस्टि निकालनी पड़ेंगी लगातार आप देख रही है नोकरियों में कटावती होती जा रही है पे में किसे सरकार नोकरी भी देगी यह सरकार तो जो नोकरी है वो भी चिंग रही है लोगों के जो हांसे जो जिसम कहते हैं कि रोटी छिंगना वो रोटी छिंगने का काम यह सरकार कर रही है विधायक यहां पर फिलाल रहा है जो हरी संकर याद हो आप यह गडबंदन से आते हैं क्या लग रहा है मैं पलेण जाता हैं जितना हैं अब कुछ नहीं नहीं कर चाहिब अपनी नह अफिटाक यह से नेता आते हैं जो यहां पे पिकनिक बनाया और चले गए यहां कि जनता आपको वोट क्यों देखा है तो आपको दिल्ली धूंड़े नहीं जाएगे यहां कि देखिए बैसा कोई वह नहीं है कि मैंने आपके आप आपके लिए जाते हैं अच्छी कमाई के लिए जाते हैं बाहर घर बसाने नहीं जाते हैं घर हमारा यहीं है और हमें यहीं रहना है अपने भाईयों के बीच रहना है अपने लोगों के बीच रहना है अगर उस्व सिंग को टीकट नहीं मिलता है प्रिश्टिती में क्या करें देखिए मैंने थोड़ी दिर पहली आप से कहा कि मैं कॉंग्रेस के साथ हमेशा खड़ा रहूंगा महागडबंधन में रहेंगे त साथ मजबूती के साथ खड़ा रहेंगे और देखिए को इस बार ऐसा नहीं होगा कि लगेगा कि सिर्फ आरजेडी चुनाव लड़ी है और जो भी कारे करता है उससे यह ना लगे कि कॉंग्रेस खतम हो चुकी है कॉंग्रेस यहां नहीं है हम लगातार कॉंग्रेस को यहा आर जो चुकी हो अँके है कि इस बार गड़बंदन के तरफ से कॉंग्रेस के खाते में रखुनात पूर्शीट जाएगा और उनको ही टिकट मिलेगा हला कि आने वाला वक्त में यह पता चलेगा कि कॉंग्रेस से इंको टिकट मिलता है ने अगर इंको टिकट मिलता है तो जनता अपना असरबात कैसे इंको देती है आने वाले वक्त बताएगा बहुत बहुत धन्यवाद